Pinjore Nalagarh रोड पर माणकपुर नानकचंद गाँव के रेलवे फाटक के समीप रेलवे ट्रैक पर आया सांड शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन से कटा। ट्रेन एक घंटे तक रुकी रही। सोमवार को पिंजौर नालागढ़ रोड पर माणकपुर नानकचंद गाँव के रेलवे फाटक के समीप रेलवे ट्रैक पर सांड के आने से शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन से कटकर मारा गया। इस दौरान यहां पर तकरीबन एक घंटे तक ट्रेन खड़ी रही और पिंजौर नालागढ़ रोड के दो रेलवे फाटक बंद रहने से सड़क के दोनों ओर ट्रैफिक जाम लगा रहा। माणकपुर नानकचंद गांव का और पिंजौर नालागढ़ बद्दी का रेलवे फाटक बंद रहने से घंटों तक ट्रैफिक खड़ा रहने से सड़क के दोनों ओर ट्रैफिक जाम लगा रहा था। यहां पर आपातकालीन एम्बुलेंस भी फंसी होने के कारण रेलवे फाटक भी इमरजेंसी में खोलना पड़ा, तब जाकर थोड़ा ट्रैफिक निकल सका। घटनास्थल पर पिंजौर पुलिस और ट्रैफिक पुलिस भी पहुंच गई थी। ट्रैफिक खुलवाने में पुलिस भी जुटी रही थी। यहां रेलवे इंजन और डिब्बे के बीच में फंसे सांड को रेलवे कर्मचारियों और ग्रामीणों की मदद से निकाला गया, जिसे करीब एक घंटे का समय लग गया था। इससे पहले भी यहां आवारा पशुओं के कारण कई बार ट्रेन हादसे हो चुके हैं। गेटमैन ने बताया कि शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली से कालका की ओर जा रही थी कि माणकपुर नानकचंद गांव के समीप सांड से हादसा हो गया था। ट्रेन कालका रेलवे स्टेशन पर काफ़ी देर तक पहुंची। वहीं रेलवे आधिकारिक सूत्रों के अनुसार एक अन्य ट्रेन भी चंडी मंदिर रेलवे स्टेशन पर रुकी रही थी।